हलवाई लोग जो गोभी आलू की सब्ज़ी बनाते हैं उसमें अलग ही टेस्ट होता है, लेकिन वो लोग पहले गोभी और आलू को फ्राई करते हैं फिर बनाते हैं। लेकिन आज हम बिना गोभी आलू को फ्राई किए हुए हलवाई जैसी टेस्टी गोभी आलू यहाँ बनाकर तैयार करेंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ आधा किलो गोभी ली है। गोभी को बड़े बड़े पीसेस में कट कर लिया है। गोभी को अच्छी तरीके से धो लिया है, गर्म पानी में डालकर इसको अच्छे से धोया है। और यहाँ पर तीन आलू लिए हैं जिन्हें मीडियम साइज़ में कट कर लिया है। आलू को भी अच्छे से मैंने धो लिया है। अब गैस पर मैंने रखी है एक कढ़ाई और कढ़ाई में मैंने डाल दिया है फोर टेबल स्पून ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म होने दें और फिर आप इसमें डाल दें एक चम्मच जीरा और इसमें जा रहा है एक चौथाई चम्मच हींग और साथ ही इसमें जा रहा है एक तेज पत्ता और इसमें जा रही है साबुत लाल मिर्च, सूखी वाली जो लाल मिर्च होती है ना वो डाली है दो। इन्हें भून लेते हैं थोड़ा सा। गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पर मीडियम रखा है और अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच लहसुन। लहसुन को मैंने घिस के ऐड किया है। एक चम्मच इसमें जा रहा है अदरक, अदरक भी घिस के डाला है। और अब इसमें जा रहा है एक बड़े साइज़ का प्याज जिसे मैंने पतले पतले स्लाइसेस में कट कर लिया है। अब हमें प्याज को थोड़ा सा भून लेना है। अगर आप लहसुन प्याज खाना नहीं पसंद करते हैं तो आप लहसुन और प्याज को स्किप भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बिना लहसुन प्याज के भी आप ये सब्जी बना सकते हैं। बट आप इसमें अदरक ज़रूर डालिएगा क्योंकि अदरक का अपना एक अलग ही फ्लेवर आता है गोभी आलू के साथ। अब ये देखिए प्याज हल्का गोल्डन हो चुका है तो इस स्टेज पर मैंने इसमें डाल दी है दो बारीक कटे हुए हरी मिर्च। इन्हें भी प्याज के साथ थोड़ा सा हम भून लेते हैं। प्याज को बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन हमें नहीं करना है। अब इस स्टेज पर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच इसमें जा रहा है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अब दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालने से कलर बहुत ही अच्छा आ जाता है सब्जी में, इसलिए मैंने इसे ऐड किया है। हलवाई लोग ज़्यादातर अपनी सभी सब्जियों में कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करते हैं। अगर आप नहीं डालना चाहते तो स्किप भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसमें हमें डाल देने हैं आलू और गोभी और अब इसे हमें अच्छी तरीके से मिक्स करना है। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने जो गोभी और आलू हैं उन्हें अच्छे से मिक्स कर लिया है। बहुत ही बढ़िया कलर हमें दिख रहा है यहाँ पर। और अब हम इसमें डालेंगे सबके पसंदीदा हरे मटर। तो मैंने यहाँ पे आधा कप ताज़ा हरे मटर डाले हैं। अब इसमें जा रहा है एक चम्मच नमक। नमक को इसमें अच्छे से हम मिक्स करेंगे। अभी कोई और मसाले इसमें हमें नहीं डालने हैं, बाकी के मसाले हम बाद में डालेंगे। मैंने यहाँ पर हरे ताज़ा मटर डाले हैं, इसलिए मैंने गोभी आलू के बाद ही इन्हें इसमें डाल दिया। अगर आप फ्रोज़न मटर यूज़ कर रहे हैं तो वो आपको अभी नहीं डालने हैं।
जब सब्ज़ी लगभग 70 से 80 परसेंट तक कुक हो जाए, तब आप फ्रोज़न मटर डालें। अब इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा पानी। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, लगभग एक चौथाई कप के करीब मैंने इसमें पानी डाला है। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स करना है। इस सब्ज़ी में आपको बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, वरना जो गोभी है ना वो घुल जाएगी और सब्ज़ी ऐसी नहीं बनेगी जैसी आप चाहते हैं ना हलवाई जैसी। तो इसलिए पानी इसमें थोड़ा ही डालें। वैसे मैंने इसमें पानी डाल दिया है, लेकिन मेरी जो मम्मी है ना वो इस सब्ज़ी में बिल्कुल पानी नहीं डालती हैं और सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। अब देखिए, अब हम इस सब्ज़ी को क्या करेंगे, कवर करेंगे और सात मिनट के लिए इसे कुक करेंगे। बीच में एक दो बार हम इसे चला लेंगे। अब सब्ज़ी को पकते हुए सात मिनट हो चुके हैं, तो मैंने यहाँ इसे ओपन कर लिया है और एक बार इसे मैं ऊपर नीचे कर देती हूँ, चला देती हूँ। तो इस तरीके से इसे चला दें। वैसे मैंने एक बार और बीच में इसे चला दिया था और इस तरीके से चलाने के बाद हम इसे फिर से कवर कर देंगे और फिर से हम इसे पाँच से सात मिनट के लिए पकने देंगे, क्योंकि अभी जो गोभी और आलू है ना वो पूरी तरीके से नहीं पके हैं। तो फिर से कवर कर दीजिए इसे। और अब यहाँ पर पाँच सात मिनट बाद मैं फिर से इसे ओपन कर रही हूँ और ये देखिए अच्छे से इसे मैं मिक्स कर लेती हूँ, चला देती हूँ एक बार। अब जो गोभी और आलू हैं लगभग पक चुके हैं, हल्के से ही बस टाइट रह गए हैं, ऑलमोस्ट कुक हो चुके हैं, बस लगभग टेन परसेंट की कसर इनमें बाकी है। तो इस स्टेज पर आपको इसमें डालने हैं टमाटर। मैंने दो टमाटर बारीक कट करके इसमें ऐड किए हैं, बस आपको इसे कवर कर देना है। और दो मिनट बाद मैं इसे अब ओपन कर रही हूँ और दो मिनट बाद ये देखिए टमाटर हो चुके हैं सॉफ्ट, तो हम इन्हें इस तरीके से मैश कर देंगे। अब हमें इस तरीके से इन्हें मैश कर देना है। और टमाटर को मैश करने के बाद अब हम इन्हें सब्जी में मिक्स करेंगे। और अब आप कहेंगे ये कैसी सब्जी बनी है, इसमें तो कोई हमने ज़्यादा मसाले डाले ही नहीं। तो कोई बात नहीं फ्रेंड्स, अब आपको इस स्टेज पर इस सब्जी में डालने हैं कुछ मसाले। तो इसमें जा रहा है सबसे पहले दो चम्मच धनिया पाउडर। धनिया पाउडर आपको इसमें थोड़ा ज़्यादा ही डालना है। आधा चम्मच जा रहा है इसमें लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि पहले हमने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला था जो ज़्यादा तीखा नहीं होता। आधा चम्मच जा रहा है गरम मसाला और आधा चम्मच इसमें जा रहा है आमचूर पाउडर और साथ में जा रहा है इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और अब सबको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। सब्जी पूरी तरीके से बन चुकी है हमारी। अब मैंने गैस का फ्लेम मीडियम कर लिया है और मीडियम फ्लेम पर अब बस एक से डेढ़ मिनट तक हम इसे कुक करेंगे। बहुत ज़्यादा अब इसे हमें नहीं पकाना है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया सब्जी हो चुकी है बनके तैयार। जैसी सब्जी हलवाई की बनती है सेम ऐसी ही बनी है। तो बस गैस का फ्लेम ऑफ करें और सब्जी को कर लीजिए सर्व। बिना गोभी आलू फ्राई किए बहुत ही यमी हलवाई जैसी सुपर टेस्टी सब्जी हो गई है बनकर तैयार। अब आप आसानी से ऐसी सब्जी अपने घर पर बनाकर तैयार कर सकते हैं और इसे आप पूरी पराठे चपाती जिससे आपका मन करे ना उसके साथ खाइए। है ना बहुत ही डिलीशियस गोभी आलू रेसिपी पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर करें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।